नमस्कार साथियों, इनकलाब जिंदाबाद। आप सभी का Gurukul Army ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज का तो सेशन रहेगा अपनी साइंस का, जिसमें परीक्षाओं में छपने वाले क्वेश्चंस, के एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस छपते हैं, DelhiPolice CONSTABLE में या SSC gd में या CRPF में या फिर आपकी Bstc में और Army में, जो कौन से क्वेश्चन साइंस के छपने वाले होते हैं वो क्वेश्चन इस क्लास में आपको डिस्कस करेंगे। तो एक बार कॉपी पेन हाथ में ले लीजिए और बिना किसी देरी के क्लास का आगाज करेंगे। एक बार सभी बच्चे शेयर कर दीजिए सेशन को और क्लास का आगाज करते हैं। तो आज की क्लास का तो पहला क्वेश्चन है लाडले की अस्थियों का कितना प्रतिशत भाग जल होता है, कि अस्थियों का कितना प्रतिशत भाग जल होता है। इसका राइट आंसर कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए जिसको आता हो। बिल्कुल देखते हैं लाडले, अस्थियों का 20% भाग जल होता है। कितना प्रतिशत भाग जल होता है लाडले? 20% भाग जल होता है। और जो शेष 2/3%, कितना शेष 2/3% भाग क्या होता है लाडले आपके अकार्बनिक लवण। क्या होते हैं लाडले? अकार्बनिक लवणों से होते हैं। अकार्बनिक, अकार्बनिक लवणों का भाग होता है 2/3% और 1/3% कार्बनिक लवणों का होता है। 1/3 भाग कार्बनिक लवणों का, कार्बनिक लवणों का भाग होता है। ठीक है, साथ में लिखते जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आज के जो सारे के सारे क्वेश्चंस। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि रुधिर में उपस्थित कौन सी प्रोटीन रुधिर का थक्का बनाने में सहायक होती है? कि रुधिर की जो कौन सी प्रोटीन है जो रक्त का थक्का बनाने में सहायक होती है लाडले? तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। कम समय में सटीक क्वेश्चंस आपको मिलेंगे इस क्लास में, जो एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होंगे, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कड़ी मेहनत के लिए बनाए गए क्वेश्चंस है आपके लिए, जो एज इट इज आपको एग्जाम में छपे हुए मिलेंगे। जी बिल्कुल, रुधिर में जो उपस्थित कौन सी प्रोटीन जो रुधिर का थक्का बनाने में सहायक होती है लाडले, वो फाइब्रिनोजन प्रोटीन होती है। कौन सी होती है? फाइब्रिनोजन प्रोटीन, जो आपके रुधिर का थक्का बनाने में सहायक होती है। अगर बात पूछ लिया जाए आपको विटामिन से कि कौन से विटामिन की से रक्त का थक्का नहीं बनता है, कौन से विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है लाडले, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है। और आपकी जो फाइब्रिनोजन है प्रोटीन, इस प्रोटीन की वजह से ही।
जो आपके रुधिर का थक्का बनने में सहायक होती है। बात करते हैं इसके अलावा जो रुधिर में होती है, तो रुधिर का अगर पार्ट पूछ लिया जाए कि रुधिर कितने प्रकार के होते हैं, तो आपको रुधिर के प्रकार में पूछा जाए तो आपको चार प्रकार के समूह होते हैं। कौन कौन सा होता है लाडले? एक तो ए होता है, एक बी होता है, एक ए बी होता है और एक ओ होता है। चार प्रकार के रुधिर समूह होते हैं, ठीक है, जिसमें आपके अगर लैंडस्टीनर रक्त समूह की जो खोज की थी ये भी पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है कि स्वस्थ मनुष्य में श्वसन दर कितनी होती है, कि श्वसन दर वो कितनी होती है ये पूछा है आपको, तो कमेंट सेक्शन में साथ दीजिए एक बार सभी बच्चे, स्वस्थ मनुष्य की जो श्वसन दर होती है लाले, वो श्वसन दर कितनी होती है, साथ दीजिए एक बार बिना किसी देरी के। जी बिल्कुल लाडले, जो श्वसन दर होती है मनुष्य में, जो स्वस्थ मनुष्य होता है उसमें लाडले वैसे श्वसन दर पूछा जाए आपको तो 16 से 18 बार प्रति मिनट होती है। कितनी होती है? 16 से 18 बार प्रति मिनट होती है। बट लाडले अगर वहां पे ऑप्शंस में अलग दिया जाए, अगर ज्यादा संख्या दी जाए, जैसे कि आपको वहां से 6 से 10 दिया जाए, आपको 21 से 26 दिया जाए और 30 से 35 दिया जाए, और अगर संख्या वहां पे आपको 12 से 18 दिया जाए, तो उस समय आपका राइट ऑप्शन होगा 12 से 18 बार। स्वस्थ मनुष्य में जो श्वसन दर होगी तब होगी 12 से 18 बार, और औसतन होती है 16 से 18 बार, ठीक है जी बिल्कुल। इसके अलावा अगर आपको पूछ लिया जाए कि जो श्वसन दर होती है वो शिशु में श्वसन दर कितनी होती है, तो शिशु में जो श्वसन दर होती है लाडले वो होती है 35 बार प्रति मिनट। कितनी होती है लाडले? 35 बार प्रति मिनट श्वसन दर होती है स्वस्थ शिशु के अंदर। बात करते हैं अगर पूछ लिया जाए कि जब मनुष्य नींद में होता है या नींद में सोता हुआ है, तो सोते हुए समय यह श्वसन दर कितनी होती है मनुष्य में, वयस्क में, वयस्क मनुष्य में सोते समय जो श्वसन दर होती है वो कितनी होती है लाडले? वो होती है औसतन लगभग दस, दस बार, दस बार प्रति मिनट, दस बार प्रति मिनट होती है ये श्वसन दर। साथ में लिखते जाए, कॉपी पेन हाथ में ले लीजिए, देखो मेहनत करोगे सफलता आपको अवश्य प्रदान होगी। इसीलिए कहा है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा, यू रूट करना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो डाले इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सार्वत्रिक दाता समूह कौन सा है, कि रक्त का कौन सा समूह है जो सार्वत्रिक दाता समूह कहलाता है। तो एक बार सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में चाप दीजिए जो रक्त समूह वाला चैप्टर है, हमने पूरा विवरण आपको पढ़ाया हुआ है। तो सर्वाधिक रक्त समूह वाला कौन सा चीज समूह है? चार समूह अभी हमने पिछले क्वेश्चन में चर्चा की थी। तो कौन सा समूह है जो सार्वत्रिक दाता समूह कहलाता है? हमने जो रक्त का समूह था, जो चैप्टर था अपनी साइंस की क्लास का, उसमें हमने रुधिर के बारे में पूरा विवरण डिटेल से पढ़ा था कि कौन कौन से होते थे लाडले। उसमें पहले तो इसका राइट आंसर बताइए एक बार सभी बच्चे। सर्वाधिक दाता समूह जी बिल्कुल देखेंगे। जी हाँ, कितने प्रकार के थे हमने देखा था, एक तो ए था, एक बी था, एक आपका ए बी था और एक था आपका ओ। चार समूह थे रक्त समूह। हमने उस समय बात की थी कि अगर हम किसी को दान दे देते तो हमारे पास कुछ नहीं बचता, जीरो हो जाता है। अपना जो बैंक बैलेंस कितना होता था, जीरो हो जाता है। और जीरो के समान प्रति कौन सा है? ओ। तो सर्वाधिक दाता समूह मतलब सबको दे दिया, दान कर दिया और बचा हमारे पास कुछ नहीं है तो ओ बच गया आपका दाता समूह। बात करते हैं यहाँ पे पूछ लिया जाए सार्वत्रिक ग्राही, सार्वत्रिक ग्राही समूह पूछ लिया कि सबसे ले सकता है। तो हमने उस समय बात की थी लाडले कि अगर ग्रहण कर लिया, मतलब ग्रहण कर लिया तो ग्रहण करने के कारण वहां पे संख्या ज्यादा हो जाती है। अगर मेरे पास मान लिया एक रुपया और आपने मेरे को एक रुपया और दिया तो दो रुपए हो गए, मेरे पास दो हो गए, ठीक है, तो संख्या दो हो गई। और बाकी पहले कितनी थी? एक एक, तीन बंदे थे या चार बंदे थे, चारों के पास एक एक रुपये था और उनके पास अगर किसी के, किसी को एक रुपया और दे दिया, पहले सबके पास एक एक रुपया था, अगर एक बंदे को एक रुपया अलग से दे दिया तो उसके पास दो रुपए हो जाते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ज्यादा दो संख्या किसके पास है, तो लाल ए बी के पास दो संख्या है, क्योंकि ये ग्रहण कर लिया, ये ले लिया, ठीक है। और बाकी तीन के पास में क्या है? सिंगल वर्ड, तो कौन सा हो गया ग्राही लाडले ए बी, ये ग्रहण कर लेता है। तो सबसे ग्रहण करने वाला समूह रक्त समूह ए बी कहलाता है, सबको दान कर सकता है वो ओ ग्रुप समूह है कहलाता है, ठीक है। बात करते हैं ओ सिर्फ ओ का ही ले सकता है, यह भी ध्यान में रखना, यह अन्य किसी का नहीं ले सकता है। और ए बी है भाई साहब, ये सबसे ले सकता है, बड़ा फकीर इंसान है, ठीक है। बात करते हैं इसके अलावा अगले क्वेश्चन की, बिल्कुल करेंगे रक्त समूह इसमें, हाँ बिल्कुल वो भी बात कर लेते हैं, ठीक है। आपका अच्छा क्वेश्चन डाल ले रोहित, आपका बिल्कुल आर एच कारक, बिल्कुल आपकी बात करेंगे। एक वैज्ञानिक था लैंडस्टीनर, कौन था? लैंडस्टीनर, और एक था विनर नाम का वैज्ञानिक, कौन था? लैंडस्टीनर और विनर नामक के दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने आरएच कारक की खोज की थी। अब बात करते हैं आरएच कारक होता क्या है सर जी, बिल्कुल बताएंगे। आरएच कारक लाडले एक बंदर था, कौन सा था? एक बंदर था, और बंदर का नाम था लाडले मकाका रिसस। मकाका रिसस नामक एक बंदर था, और रिसस नाम होता है आर एच से स्टार्ट, तो R H, R H I S S C H, rhesus में आर एच उठाया और इसी कारण इसको आर एच कारक नाम दिया। अब बात करते हैं आर एच कारक और किसमें होता है कि लाडले जो आपके ए ग्रुप होता है, बी ग्रुप होता है, सी ग्रुप होता है, उसी प्रकार ए ग्रुप और बी ग्रुप और ए बी ग्रुप और ओ ग्रुप। तो जिनमें ये कारक उपस्थित होता है उनको तो कहा जाता है पॉजिटिव, और जिनमें यह कारक अनुपस्थित होता है उन्हें कहा जाता है नेगेटिव। जैसा मान लिया जाए कि अगर मेरा ब्लड ग्रुप ए है और अगर मेरे अंदर आर एच कारक उपस्थित है तब तो मेरा ब्लड ग्रुप कहलाएगा ओ पॉजिटिव, अगर मेरे अंदर आर एच कारक उपस्थित नहीं है तो वो कहलाएगा ए नेगेटिव। ठीक है, जिनमें, जिन रक्त में आर एच कारक पाया जाता है जिन व्यक्तियों में वो आर एच पॉजिटिव कहलाते हैं, और जिनमें आर एच कारक एब्सेंट रहता है वो आर एच नेगेटिव कहलाते हैं। तो वो ए अगर बी ग्रुप वाला है तो उसका बी नेगेटिव होगा, रक्त आर एच कारक नहीं होगा तो, और अगर आर एच कारक उपस्थित है बी ग्रुप वाले में तो उसका ब्लड ग्रुप बी पॉजिटिव कहलाएगा। ठीक है, आ गया समझ में? बिल्कुल, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगला क्वेश्चन है कि अगला क्वेश्चन आया लाले की मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, कि मानव शरीर है उसकी जो सबसे छोटी हड्डी होती है वह कौन सी होती है? तो एक बार छाप दीजिए, <coughs> देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। छाप दीजिए एक बार बिना किसी देरी के राइट ऑप्शन कमेंट सेक्शन में। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, थोड़ी तबीयत डाउन है उसकी वजह से पूरा खुल के बोल नहीं रहे, पर समझने, समझाने की पूरी कोशिश करेंगे कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी। तो लाडले बता दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के, छाप दीजिए एक बार, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। देखते हैं, बिल्कुल छाप दीजिए एक बार सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में राइट ऑप्शन। देखते हैं, बिल्कुल बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं बताएंगे, बिल्कुल मानव बिल्कुल इसका जो मानव शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है लाडले वो कहाँ होती है लाडले? पहली बात तो होती है कान में। ठीक है, कान में कितनी हड्डियां होती है? तीन होती है। और सबसे छोटी हड्डी की बात कर लेते हो स्टेपिज, स्टेपिज होती है। ठीक है, स्टेपिज, इनकस, आइकस, ये तीन हड्डियां होती है। एक होता है हथौड़े के आकार की, एक होता है मोचड़ी वाला जो निवई बनाया होता है उसके आकार की, और तीसरी होती है घोड़े के नाल की जिनके आकार की, जिसमें स्टेपिज आपकी सबसे छोटी हड्डी कहलाती है। इसके बाद में बात करते हैं कि लाडले जो नाखून बाल में केरोटिन प्रोटीन होया जाता है, जो इससे रिलेटेड सबसे ज्यादा पूछा जाता है।
बात करते हैं इसके अलावा कि इसमें जो स्टेपिज, इनकस, आइकस जो तीन प्रकार की आपकी हड्डियां होती है। और मानव शरीर की जो सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी होती है? सबसे छोटी मांसपेशी ये भी साथ में लिख लीजिए। तो सबसे छोटी मांसपेशी एक बार कमेंट सेशन में जरूर बताएं सभी बच्चे, जिन जिन को आता है सबसे छोटी मांसपेशी, शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी होती है लाडले? वो होती है स्टेपेडियस। कौन सी होती है? स्टेपेडियस, जो मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी होती है, जो कान की छोटी हड्डी स्टेपीज को की गति को नियंत्रण करती है। जो सबसे छोटी हड्डी होती है इसकी जो गति होती है इस गति को नियंत्रित करती है, गति को नियंत्रित करती है स्टेपेडियस, जो आपकी सबसे छोटी मांसपेशी। ठीक है लाडले, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलेंगे जी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आरबीसी का जीवन काल कितने दिन का होता है? तो आरबीसी का जो जीवन काल होता है लाडले वो कितना दिन का होता है यह हमें बताना है। तो एक बार कमेंट सेशन में सभी बच्चे साथ दीजिए, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है लाडले। आरबीसी का जीवन काल। जी बिल्कुल लाडले आपका राइट ऑप्शन है। जी हाँ, आरबीसी का जो जीवन काल होता है लाडले वो आपका 120 दिन का होता है। कितना होता है लाडले? 120 दिन का। इसके अलावा बात करते हैं आरबीसी को वैसे कहा क्या जाता है लाडले? लाल रक्त कणिका। क्या कहा जाता है लाडले? लाल रक्त कणिका। या इंग्लिश में फुल फॉर्म पूछ लिया जाए तो रेड ब्लड सेल कहा जाता है इसको, इंग्लिश में अगर फुल फॉर्म पूछ लिया जाए तो। इसके अलावा अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, बात करते हैं डब्ल्यूबीसी का कार्य। तो डब्ल्यूबीसी का क्या कार्य होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। जो हमने जो अपनी ब्रह्मास्त्र सीरीज थी उसमें हमने ये क्वेश्चन बार बार पूछा था। जो आर डब्ल्यूबीसी का जो कार्यकाल होता है या डब्ल्यूबीसी का जो कार्य होता है वो क्या कार्य होता है, ये हमें उस समय पूछा था। जी बिल्कुल बिल्कुल रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करना, बिल्कुल रोग प्रतिरोधक, रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करना, रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करना इसका मुख्य कार्य होता है। अगर पूछ लिया जाए तो लाडले इसका वैसे चार से पांच दिन कार्यकाल होता है। जीवन काल कितना होता है लाडले? चार से पांच दिन होता है। अगर ऑप्शंस में अगर दूर दूर संख्या तक दी जाए आपको तो उस समय आपको सात दिन करना है। ठीक है, कितने दिन करना है? सात दिन करना है। अगर उसमें दिन में दूर दूर संख्या दी जाए तब सात संख्या करनी है, और वैसे होती है चार से पांच दिन इसका जीवन काल होता है।
इसके अलावा बात करते हैं जो आपके जो रक्त तंत्र का अभिभावक भी किसको कहा जाता है? अगर लाडले आपके डब्ल्यूबीसी को क्या कहा जाता है अगले? रक्त तंत्र का अभिभावक। तो रक्त तंत्र का अभिभावक, रक्त तंत्र का अभिभावक भी किसे कहा जाता है? लाडले आपके डब्ल्यूबीसी को रक्त तंत्र का अभिभावक भी कहा जाता है। इसके अलावा बात करते हैं लाडले की, इसकी उत्पत्ति कहाँ होती है? अस्थि मज्जा व लसिका कोशिकाओं में। कहाँ होती है लाडले? अस्थि मज्जा व लसिका कोशिकाओं में इसका निर्माण। निर्माण कहाँ हुआ लाडले आपके अस्थि मज्जा में। और आरबीसी का भी कहाँ होता है लाडले? वो भी अस्थि मज्जा में होता है। और आरबीसी का कब्रिस्तान प्लीहा को कहा जाता है। बात करते हैं इसकी, तो आरबीसी का डब्ल्यूबीसी का निर्माण आपके अस्थि मज्जा व लसिका कोशिकाओं में होता है। लसिका कोशिकाओं में, लसिका कोशिकाओं में होता है लाडले। ठीक है जी, बिल्कुल। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फिर अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे लाडले एक बार। जी बिल्कुल, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है लाडले कि कौन सा पादप हार्मोन फलों को जल्दी पकाने हेतु उपयोग में लिया जाता है? बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आपके बीच में। फलों को जल्दी पकाने हेतु प्रयुक्त हार्मोन, फलों को जल्दी पकाने में प्रयुक्त हार्मोन कौन सा होता है? जो पादप हार्मोन के बारे में पूछा है, तो लाडले सभी बच्चे एक बार कमेंट सेशन में जरूर छाप दें। जो आपका SSC chsl का पेपर था आपका 19 तारीख को, उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था लाडले। एक बार सभी, सभी बच्चे कमेंट सेशन में अपनी अटेंडेंस दर्शा दीजिए और साथ दीजिए, देखते हैं कौन कौन सा इसका राइट आंसर बताता है लाडले। जैसे ही आप आंसर बताओगे, अगर गलत भी आंसर बताओगे तो उसके बाद हम राइट आंसर बताएंगे, तो वो क्वेश्चन आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। इसलिए हम आपको बार बार बोलते हैं कि लाडले आपको उस कमेंट सेशन में हर क्वेश्चन का आंसर जरूर बताना है। बिल्कुल अगर आप मेहनत करोगे तो सफलता आपको अवश्य प्रदान होगी। इसीलिए कहा है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा, यूं रूट करना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो रूट कर मत बैठो, कमेंट सेशन में जरूर आंसर दो ताकि आपको उसका राइट आंसर जब आपको मिले तो आप कभी ना भूल पाओ। तो कौन सा हार्मोन होता है पादप हार्मोन जो फलों को जल्दी पकाने में कार्य करता है? तो लाडले इथाइलिन हार्मोन होता है। कौन सा होता है लाडले? इथाइलिन हार्मोन होता है जो आपके फलों को जल्दी पकाने का कार्य करता है। इसके अलावा लाडले बात करते हैं आपके एक हार्मोन होता है एब्सिसिक। कौन सा होता है? एब्सिसिक अम्ल।
जो एब्सिसिक होता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, जो एब्सिसिक एसिड की, इसकी एब्सिसिक एसिड की क्या बात होती है लाडले, ये एकमात्र हार्मोन, ये अम्ल है जिसे कृत्रिम हार्मोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है लाडले? कृत्रिम हार्मोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है लाडले? कृत्रिम हार्मोन भी इसे कहा जाता है। इसके अलावा बात करते हैं आपके जिब्रेलिन की। कौन सा? ये भी एक पादप हार्मोन है। कौन सा है? जिब्रेलिन। जिब्रेलिन से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक। तो जिब्रेलिन हार्मोन के बारे में अगर बात कर लें तो जिब्रेलिन हार्मोन का मेन कार्य क्या होता है, एक बार सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए जिब्रेलिन हार्मोन का कार्य। बिल्कुल बिल्कुल पादप हार्मोन में कोशिका विभाजन की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है। क्या करता है? कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन। तो कोशिका विभाजन की प्रक्रिया होती है उसको उत्तेजित करता है। कोशिका विभाजन की प्रक्रिया को उत्तेजित करना, और कोशिका विभाजन की जो प्रक्रिया है उसको उत्तेजित करेगा तो उसके बाद में जो तने की लंबाई है लाडले वो जल्दी जल्दी ग्रोथ करेगी। इसके अलावा बात करते हैं लाडले, जो ऑक्सिन हार्मोन होता है वो भी कौन सा होता है लाडले? आपका पादप हार्मोन होता है। कौन सा होता है? ऑक्सिन। ऑक्सिन होता है हार्मोन। तो ऑक्सिन हार्मोन भी लाडले जिसका मेन इंपोर्टेंट क्या कार्य सबसे ज्यादा किसका होता है? ऑक्सिन हार्मोन का ही होता है। बात करते हैं आपके ऑक्सिन हार्मोन की। बिल्कुल, तो ये थी आपकी जो आज की क्लास के बारे में। तो ऑक्सिन हार्मोन का हमने बता दिया, ऑक्सिन हार्मोन का कार्य भी ग्रोथ का होता है। इसी के बीच इस क्लास के बीच से इजाजत चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।